गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स आप सभी को एंबीजीनियस चैनल पर स्वागत है मैं मुकेश कुमार आज आप लोगों के बीच में एक टॉपिक ले करके आए हैं जिसका नाम है ट्विन्स डेट मिन्स जुड़वा बच्चा यह जो टॉपिक है सो सिर्फ पढ़ने वालों के लिए ही नहीं बलकि जो नहीं भी पढ़ रहे हैं उसके लिए भी बहुत इंपोर्टेंट है जानकारी के लिए हम आउटी चीज लेकर के आएं ताकि सभी लोग जाने जो चीज हमारे समाज में बहुत अशी घटना घटती है जिसको हम अपने आखों से देखते हैं परंतु जो मनुसियों का जो मानमों का होता है एक बच्चा होता है लेकिन कभी कभी क्या हो जाता है दो बच्चे हो जाते हैं अब वो दो बच्चे कैसी हो जाते हैं जुडवा बच्चे कैसी हो जाते हैं एक साथ में उसको हम पढ़ेंगे और यह भी हम लोग देखते हैं कि जब कि किसी को जुडवा बच्चा होता है तो किसी किसी को ऐसा होता है कि दोनों लड़के हो गए हैं किसी किसी का ऐसा होता है कि दोनों लड़कियां हो गई हैं और किसी किसी का ऐसा होता है कि एक लड़के और एक लड़कियां हो जाती है ऐसा क्यों होता है एसा किस वज़ा से होती ह है इसको हम आज की लेक्चर में पढ़ेंगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर ट्विंस तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले दो तो मनूसियों में मेल और फीमेल जैसे की बच्चा होता है तो मनुस्यों का मेल और फीमेल दोनों की जरूरत पड़ती है तो मेल की जरूरत पड़ती है उसमें अस्पर्म की जरूरत पड़ती है और फीमेल की अभा की जरूरत पड़ती है तो मेल में क्या पाये जाता है तो मेल में अस्पर्म पाये जाता है अस्पर्म हिंदी में इसको सुक्रानु काते हैं क्या काते हैं सुक्रानु और पुरुसों में जो पाये जाता है उसको हम लोग सुक्रानु काते हैं और जो महिलाओं में पाये जाता है मेल में और जो महिलाओं में पाये जाता है उसको हम लोग अंडानू काते हैं या अभा काते हैं अंडानू इंग्लिस में और हिंदी में अभा नई इंग्लिस में अभा हिंदी में अंडानू काते हैं तो मनुस्यों में जो है अस्पर्म पाय जाता है, मेल में, पुरुसों में और महिलाओं में अभा पाय जाता है, तो जब ये अस्पर्म और ये अभा एक दूसरे से मिलता है, तो जैगोट का निर्मान करता है, और उसी जैगोट से हमारे महिलाओं के यूटरस में बेबी का न नीर्मान होता है और कही से जाइगोट का होता है हम इसे में पढ़ेंगे और कहीสे जाइगोट में दिफॉल्ट के कारण हमें कभी कभी डुल देखने को मिलता है तो उसी को हम लोग समझेंगे तो जब मेल और फिमेल का हटिलाइजेशन होता है मेल और फिमेल जब कोपुलेशन की एक्सन करती है कोपुलेशन कोपुलेशन या उसको मैटिंग भी कहते हैं। कोपूलेशन क्या होता है जब मेल कोई पुरूस और कोई इस्तरी एक दुसरे से संबंध बनाता है तो उस संबंध कोई हम लोग कोपूलेशन कहते हैं और कोपूलेशन के दवरान क्या होता है कि मेल के सरीर से मेल के सरीर से पैनिस के मैदियम से अस्पर्म नेकलता है और जो फीगर हम आप लोगों के सामने दिखा रहे हैं यह फीगर महलाओं का रिप्रोडक्टिव पार्ट है और जो महलाएं रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करती या उसका फीगर है तो कोपुलेशन के दोरान क्या होता है कि मौ पूरुसों से मेल से क्या निकलता है यह और उस अस्पर्म का जो स्याप होता है वो इस तरह का स्याप होता है अस्पर्म का स्याप अनि अस्पर्म का जो आकार होता है वो इस तरह होता है देखिए फीगर में यह हो गया अस्पर्म यह हो गया अभा यह अस्पर्म है और यह अभा है तो जब कोपुलेशन का एक्षन होता है तो कोपुलेशन के दोरान क्या होती है कि जो मेल से मेल से असपर्म निकलता है यही असपर्म और यह भेजायना के रास्ते सर्विक्स से होते वे यूटरेस में पहुंचता है और यूटरेस से होते वे फैलोपियन ट्यूब में चला जाता है और इसका नाम सब है लोपिन ट्यूब यहां अभी टक्त कुछ भी का सकते हैं लोग और महिलाओं के इसको अभरी और इतुर अन्दान यहां निकलता हैं और यहां से एक ग्याग निकल करके कहा हा चला mostrar है यहां चला पहल रहा है लेकिन यहां जाते जाते बहुत सारे असपर्म मर जाते बीच में ही मर सकतेikes और कुछ में पहुँचते हैं और हासे जो हैं अबहा निकलती है और अबहा निकल करके तक पहुचता है तो यहाँ पर लूपन यहां करके सपर forbidden क्या करता है मिलता हैं जब अस्पर्म मिलता है और पहर अस्पर्म के मिलने से इस अभा और यह स्पर्म के मिलने से क्या बनता है तो जाइगोट का निर्मान होता है क्या तो जाइगोट का निर्मान होता है इस अभा और अस्पर्म के मिलने से एक जाइगोट का निर्मान होता है देखिए जाइगोट का फिगर जाइगोट है वही जाइगोट क क्या होता है जब यहां बन जाता है तो यहां यहां पर हमारा बेबी क्या होता है तो पलने लगता है कहां यहीं यूटरस में लेकिन बट लेकिन कभी कभी क्या होता है कि इस जाइगोट में किसी प्रोब्लम से किसी वजा से क्या होता है कि विखंडन हो जाता है आनि टुकडो में बट जाता है यह जाइगोट विखंडन हो जाता है जब यह जाइगोट विखंडन हो जाता है तब यह जाइगोट जो है तो दो भागों में बट जाता है कितने भागों में दो जाइगोट में डिविजन हो जाता है एक जाइगोट और दो जाइगोट दो यह जागोट जो है जब अस्पर्म और अभा मिलता है अस्पर्म और अभा मिला तो अस्पर्म और अभा मिलने के बाद जागोट बनता है जागोट का फिगर है देखिए अस्पर्म है इधर से अभा जा रहा है तो अस्पर्म जा रहा है और उधर से अभा है तो अस्पर्म और अभाजा मिलता है तो जाइगोट बनता है और जाइगोट बनने के बाद हमारा बेवी बनता है जिसको यूटरस में सापित किया जाता है लेकिन कभी कभी क्या होता है कोई प्रोब्लम की वज़ा से कुछ रीजन की वज़ा से इसमें क्या होता है डिवीजन हो जाता है इसमें पॉल्ट होने के बाद यह जाइगोट है इसमें डिवीजन हो जाता है या दो टुकडों में बट जाता है कितने टुकडों में तो दो टुकडों में बट जाता है जब दो टुकडों में बट जाएगा तो दो जाइगोट बन जाएगा और जब दो जाइगोट बन जाता है त तो दो बेबी बन जाएगा, कितना बेबी तो दो बेबी बन जाएगा, यूटरस में दो बेबी, एक साथ है दो बेबी, अब बात रही कि ये जो बेबी होगा, वह मेल होगा कि फिमेल होगा, लड़का होगा कि लड़की होगी, होगी तो कैसी होगी, बॉय होगा कि गर्ल और यह एक अस्पर्म एक औभा के साथ क्या कर ला है फर्टिलाइज कर रहा है एक या स्पर्म एक औभा के साथ पर्टिलाइज कर रहा है और यहां तब एक ही गुनसुत्र आनि एक ही क्रोमोसॉम किया आनि जो भी यह होगा एक ही होगा या तो यह एक्स होगा या तो वाई हो यह जो होगा इसका गुनर इसका गुन मिलता जूलता होगा जब मिलता जूलता होगा तो हो सकता है कि यह दोनों लड़का होगा यह दोनों लड़की होगी यह दोनों लड़की होगी यह दोनों गर्ल होगा यह तो बाय होगी एक गर्ल रेक बाय कभी नहीं हो सकता होगा तो यलग यलग होगा इन दोनों का दोनों बॉय चाहे गर्ल जो भी हो और इन दोनों का जो स्याई जो होगा बोडिया स्ट्रक्चर जो होगा हूब हूँ ये जैसा होगा देखने में बाजान में नहीं आएगा कि कौन है बिल्कुल एक तरह दिखता है यह जो है जो होगा बिल्कुल एक तरह स्यामिस की तरह देखो इस चोटा क्यूट सा बेबी को कितना क्यूट लग रहा है दुनों एक दुसरे से नजर मिला रहा है देखो कितना क्यूट लग रहा है तो बिल्कुल हुब हुँ एक जैसा होगा लेकिन इसमें भी कुछ डिफ्रेंस पाय जाता है मानों में कितना भी हुब हुँ क्यों ना हो लेकिन उसमें भी कुछ डिफ्रेंस पाय जाता है वो क्या है फिंगर प्रिंट क्या है तो fingerprint और आखों का आईरीस इसलिए जब हम कहीं जाते हैं पैसा निकालने के लिए अधार काट से तुम्हाँ fingerprint मांगता है क्योंकि दुनिया में कितनों मानव क्यों नहों fingerprint हर किसी का अलग होता है और आईरीस जो है वो भी अलग होता है इसलिए अधार काट बनवाने के लिए जाते हैं तो हमारा आईरीस का फोटो लेता है यही वज़ा है तो मानवों में इन दोनों बच्चों में जो डिफरेंट होगा तो सिर्फ वही होगा कि इसकी आईरीस या लग होगी और इसका fingerprint लग होगा बलकि दोनों का सैप, साइज, बोडी आश्ट्रक्चार गोरा होगा दोनों तो दोनों गोरा होगा काला होगा तो दोनों काला होगा बिल्कुल एक तरह देखो इस बेबी की तरह तो यह हुआ हमारा एक अस्पर्म और एक औभा के मिलने से जाइगोट बनता है और इस जाइगोट में ही डिवीजन हो जात काते हैं क्या काते हैं मोनो जाइगोटिक पर्टिलाइजेशन काते हैं इसको तो इस तरह हमारा दो बेपी उत्पन हुआ और दोनों या तो मेल होगा या तो फिमील होगा अब हम दूसरा चलते हैं कि दूसरा पॉइंट कि दूसरा पॉइंट क्या है दूसरा पॉइंट हम लोग जिसको कहते हैं डाय जाइगोटिक डाय जाइगोटिक डाय मतलब दो जाइगोटिक मतलब जाइगोट डाय मतलब दो और जाइगोटिक मतलब जाइगोट अब क्या होता है दूसरा में जब कॉपुलेशन का एक्षन होता है किसी मेल और किसी फिमेल का संबंद होता है एक दूसरे के साथ जब संबंद होता है तो कॉपुलेशन के द और क्या भैजायना से होते हैं, कहां जाता है, पुनही से डक्ट में जाता है, लेकिन कभी काल ऐसा होता है, महिलाओं में कभी काल ऐसा हो जाता है, कि यह जो अभरी है, अभरी क्या है, अभरी, इस अभरी से इधार से भी एक याग निकल गया, और इधार से भी एक याग निक निखल गया एक एक औभा निकल गया दोनों साइड से अधर से भी एक महिलाओं के दोनों साइड जो पेट है तो लुजा भू जाता है यह निकलता है दूसरा भार में एक साइडसे निकलता अरुक्म क्या होता है कि किसी वज़ा से दोनों साइड से अभा निकलाता है इधर से भी अभा निकलाया और इधर से भी अभा निकलाया और दो अभा निकल गया जब दो अभा निकल जाती है तो हम जानते हैं कि जब कोपुलेशन की किरिया होती है तो भैजायना की राष्टे सर्विक्स से होते हुए जब अस्पर्म मुब करता है अस्पर्म जब मुब करता है तो मुब करते हुए अभी डक्ट में पहुंचता है इधर भी मुब करेगा इधर भी मुब करेगा जहां इसको अस्पर्म मिल जाएगा हम लोग जा रहें जा रहें चलते जा रहें चलते जा जाती है कौन इसकी अपनी जहां भी इसकी मंजिल मिल जाती है जाकर के मिल जाता है तो यहां से असपर्म इधर गया और इधर गया दोनों साइड असपर्म करता है लेकिन क्या होता है असपर्म जब इधर जाता है तो एक असपर्म हजारों की असपर्म करूडों की असपर्म म से एक दो यहां तक पहुच पता है तो यहां तक यह मिलता है तो यह तो गैने बान्ट बंता ईस्परम उर्दो अलग-अलग मिलेगा तो दो जायगोट बनेगा तो यहां भी दो एक अस्पर्म इससे मिला और एक अस्पर्म इससे मिला तो एक जैगोट जो है तो यहां बनेगा और एक जैगोट जो है तो यहां बनेगा इसमें क्या हुआ कि एक अस्पर्म जो है एक अस्पर्म यहां फर्टिलाइजेशन किया दूसरा अस्पर्म यहां फर्टिलाइजेशन किया यह हमारा अभा है और यह अस्पर्म है तो अस्पर्म अभा फर्टिलाइज किया तो जाइगोट बना क्या बना जाइगोट तो यह भ होगा दो बेबी होगा तो जब दो जाइगुट बन जाता है तो दो बेबी हो जाता है और ये दो बेबी पुना उसी परकार जिस तरह पिछला बार हम देखे थे कि या करके यूटरस में अस्थापीत कर दिया जाता है अर्थात यहां पर यूटरस में अस्थापीत हो बीबी पलेगा लेकिन लेकिन ये जो बीबी होगा तो ये बीबी मेल होगा ये फिमेल होगा लड़का होगा ये लड़की होगी वो होगी तो होगी क्या तो यहां ध्यान से देखिए ध्यान से देखिए कि ये जो अस्पर्म है क्या है अस्पर्म है और ये भी अस्पर्म है त उपरकार क्या स्पर्म तो हो सकता है कि यह स्पर्म वाई हो यह भी वाई हो हो सकता है कि यह स्पर्म एक्स हो यह भी एक्स हो हो सकता है यह स्पर्म एक्स हो और यह वाई हो हो सकता है ना that means हम कह सकते हैं कि यह जो बेबी होगा या तो दोनों लड़का होगा या तो दोनों लड़की होगी या तो एक लड़का हो सकता है या तो एक लड़की हो सकती है इसमें कुछ identify नहीं कर सकते देखिए दो अस्पर्म है क्या है दो अस्पर्म निकल रहा है और दो अभा से क्या कर रहा जाकर के फर्टिलाइज कर रहा है जब दो अस्पर्म और दो अभा जाकर के फर्टिलाइज कर रहा है तो दो जायगोट बन रहा है देखो बन रहा है दो जायगोट और जब दो कौन ये दोनों बेबी तो इसका identify होता है कि यह male है कि female है तो देखी जब धर्ती माँ पर आई धर्ती की गोद में आई तो दोनों बेबी एक लड़का हो गया एक लड़की हो गई कितनी खुब सूरत है लेकिन ये दोनों का जो structure होगा बोडी का जो बनावट होगा ये दोनों का अलग-अलग difference होगा एक जैसा नहीं होगा हो भी सकता है ये जैसा भी हो एक जैसा भी हो सकता है लेकिन ज्यादा संभावना है कि दोनों अलग-अलग होता है आनि दोनों का बोडी ए structure हुब हुब नहीं दिखेगा फोटो कोपी एक दूसरी का नहीं होता है पिछला में जो हम लोग मोनोजाइगोटिंग में पढ़े थे उसमें जो दोनों बेबी होता है एक दूसरी का फोटो कोपी होता है तो हम जरक्स कोपी पूरा जरक्स करके निकाला हुआ रहता है लेकिन यहां फोटो कोपी नहीं रहता है दोनों में ड या जागोटिक फटिलाजेशन होता है तो उसमें एक मेल या फिमेल आनि एक लड़का या एक लड़की या दोनों लड़का या दोनों लड़की हो सकती है और दोनों का सरीर का बनावट से हम हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है उस पर डिपेंट नहीं करता है तो ये भी twins आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब हम next की और बढ़ें चलिए एक और टाप पढ़ती हैं हम लोग तीसरा टाप से जो twins होता है उसको हम लोग simage कहते हैं simage detail से हम समझेंगे simage क्या है तीसरा टाप जो बेबी होता है उसको हम लोग simage कहते हैं simage क्या है तो यह एक विचित्र चीज है यह जो टाप है बहुत विचित्र चीज है साइद आप लोग कभी देखें नहीं होंगे हम लोग भी नहीं देखें हम भी नहीं देखें एसा जो बेबी हुआ हैyr साइद आप लोग कभी देखें भी नहीं होगे लेकिन ऐसा हुआ है अब ऐसा क्या है इसमें क्या होता है कि ये कही सरीर में ये कही सरीर में दो बेबी का निर्मान हो जाता है एक ही शरीर में, आनि उसका कोई एक और गेन एक दूसरे से जॉयंट होता है, या तो दोनों का हेड जॉयंट होगा, या तो दोनों का हाथ जॉयंट होगा, या दोनों का पेट ही जॉयंट हो जाता है, या दोनों का कमर ही जॉयंट हो जाता है, एक दूसरे का कोई न कोई और गेन, और कोई न कोई यंग जो है जो जो इन्ट होता ही होता है इस सायमेज में उसको हम लोग समझेंगे तो उसी परकार जब fertilization होता है Copulation होता है तो Copulation के दोरान Aasperm यहाँ से निकलती है Asperm यहाँ से निकलती है चलती है, इसमें इंटर करती है भेजाएना से होते वे सर्विक से होते uterus में पहुंचती है उसके बाद यहाँ से औभा निकलती है ध्यान रखना एक बार एक बार इसका पारी होता है, तो एक बार इसका पारी होता है, दोनों का पारी बटा हुआ है, यह एक बार निकल गया तो यह नहीं निकलेगा, यह निकल गया तो यह नहीं निकलेगा, तब क्या होता है, जब अस्पर्म मुभ करता है, मुभ करते हुए यहां से क्या हुआ, अ से अभा निकला और अस्पर्म मुभ करते हुए यहां तक पहुचा कहां तक यहां तक पहुचा जब यहां पहुचता है तो इधर से अभा निकलता है और इधर अस्पर्म जाकर के मुचता है तो जब यहां पर पहुचता है जैसे फिगर में हम समझते हैं यह हमारा हो गया और और यहां से जब अस्पर्म पहुचता है अस्पर्म पहुचता है और यह अभा है जब दोनों मिलता है तो जैगोट बनेगा और जैगोट बन जाता है जैगोट बन जाता है लेकिन कभी कभी क्या होता है इसमें खराबी आ जाने की वज़ा से इसमें कुछ प्रोब्लम हो जान लेकिन अबर जो भी खंडन होता है वो पहले जैसा नहीं होता है आणि पूरा पूरा भी खंडन पूरा पूरा डिबीजन नहीं हो पाता है इस ज्ञाय गोट का पूरा पूरा तो ऊब यह बudesन नही पकाता है और धात इधर भी अलग बेबी बनेगा इधर भी अलग बेबी बनेगा दोनों साइड दो जीव का निर्मान हो जाता है और यहां जो है कोई और गेन जूट जाता है कोई एक यंग जूट जाता है दोनों से लेकिन जो दोनों बेबी होगा वो यलग यलग होता है यह अलग ब चेखिए फिगर में कि Focus में देख सकते दोनों का क्या है पेट जुड़ा ओवाई अभी यह बैबी है यह जो बत्चा δिमाग अलग काम करता है वो इसका दिमाग यलक काम करता है समझो कितना रेर केश देखने को मिलता है लेकिन कितना दुर्भाग साली होती है वो औरत जो इस तरह के संतान को पैदा करने के लिए मजबूर हो जाती है दोनों का दिमाग ये अलग होता है उसका भी उसका भी और ये कितना दुर्भाग साली होता है ये बच्चा जीने को मजबूर हैं, आजकल तो दो अलग-अलग जिस्म होने के बावजुद भी, दो अलग-अलग husband wife होने के बावजुद भी, एक साथ नहीं टिक पाता है, और ये दोखो, एक ही समान होने के बावजुद भी, एक साथ कितना तकलिप से रहता है, अब ये जो बेबी है, व तो दोनों लड़का होगा, तो दोनों लड़का होगा, और दोनों लड़की होगी, तो दोनों लड़की होगी, कोई एक लड़का, एक लड़की कभी नहीं हो सकता, अब ये एक लड़का, एक लड़की क्यों नहीं होगा, क्योंकि जो अस्पर्म है, ये खी अस्पर्म है, लड़का होगा या लड़की होगी दोनों स्यामन ही होगा अलग अलग नहीं हो सकता तो ये प्रोब्लम होता है सब जाइगोट की वज़ा से किसकी तो यही जाइगोट की वज़ा से इसी जाइगोट में जब कोई प्रोब्लम होता है यही है जाइगोट इसी जाइगोट में जदि कुछ प्रोब्लम हो जाती है तब यही साथ डिविजन होता है और हम लोग ट्विन्स देने के लिए मजबूर हो जाती है यही वजा है तो यह है ट्विन्स तीन तरीके से ट्विन्स होता है पहला हम लोग पढ़ें कि जब दो बच्चा होगा दोनों स्यम होगा दूसरा हम लोग डाइजागोटिक समझें कि दोनों अलग-अलग की इस तरह होता है और तीसरा हम लोग सामेज समझें जिसमें दोनों जुड़ा रहता है तो यही वज़ा है कि तूट टीन से और जुड़वा बच्चा होता है यही ट्विंस की वज़ा से तो आज के सेशन में हम इतना ही रखते हैं अगला सेशन में हम आप लोगों को बताएंगे कि जो लड़कियों का जो गशी लोगों की चाहिए जह बहँता है कि यही चाहिए यह भी समझेंगे कि प्रियद कनमें उट और रेट लिक्वीड काू होता है तो वाइड लिक्वीड काू के से होता है और रेड लिक्वीड का फॉले कैसे होता है हम अगला नेक्स्ट वीडियो जब हम लएंगे तो उसमें मैं में सुरेंशन साइकिल पूरा डीटैल से समझाएंगे तो आज यहीं पर इन्ड करते हैं Thank you very much.